प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम चर्चा करेंगे महाभारत में राजनीतिक विचार। यस, महाभारत में राजनीतिक विचार। बेटा नोट करें, आज हम किसकी चर्चा करेंगे? महाभारत में राजनीतिक विचार। यस बेटा, जब हम प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन का अध्ययन करते हैं तो उसके अंतर्गत मैंने प्रारंभिक लेक्चर अपलोड किया है क्या, प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन के स्रोत। और प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन के स्रोत के अंतर्गत मैंने आपको समझाया था कि प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन के स्रोत में जो महत्वपूर्ण स्रोत आता है वो महाकाव्य भी है, और महाकाव्य में महाभारत और रामायण आता है। यस, महाभारत और रामायण। अब चूंकि जब हम महाभारत और रामायण का अध्ययन करते हैं तो रामायण और महाभारत के अंतर्गत राजनीतिक विचार भरपूर मात्रा में भरे हुए हैं। अर्थात रामायण के अंतर्गत, महाभारत के अंतर्गत पॉलिटिकल सिस्टम, राजनीतिक व्यवस्था अर्थात राज्य से संबंधित विचार मौजूद हैं। अब चूंकि आज हम केवल महाभारत की बात करेंगे कि भाई महाभारत के अंतर्गत कौन-कौन से राजनीतिक विचार पाए जाते हैं, तो बेटा ध्यान देंगे। वास्तव में देखा जाए तो महाभारत का जो मुख्य पात्र है, महाभारत का जो मुख्य व्यक्तित्व है, वो भीष्म पितामह है। महाभारत के अंतर्गत मुख्यतः भीष्म के राजनीतिक विचारों को लिया जाता है। अर्थात महाभारत में यदि आपको राजा, राज्य, दंडनीति, हम्म, अंतर्राज्य संबंध, जिसे आज हम अंतर्राष्ट्रीय संबंध बोलते हैं, अपराध, कर व्यवस्था, हम्म, इसके साथ मैं कहूँगा शांति व्यवस्था, इन सब के बारे में यदि आपको ये देखना हो कि भाई महाभारत में विचार किस मात्रा में पाए जाते हैं, तो इसके लिए प्रमुख जो पात्र है, प्रमुख जो व्यक्तित्व है, वो भीष्म पितामह है। ये भीष्म, भीष्म पितामह ही ऐसा व्यक्तित्व है जिन्होंने अपने पिता की सेवा के लिए क्षण भर में, जरा गौर कीजिए यहाँ, क्षण भर में कंचन और कामिनी का त्याग कर दिया। जरा बोल देखिएगा यहाँ मैं क्या बोल रहा हूँ, कंचन और कामिनी का त्याग कर दिया था। कंचन और कामिनी, कंचन मीन्स संपत्ति, सोना, यस, कंचन सोना मीन्स संपत्ति, प्रॉपर्टी, और कामिनी मीन्स महिला। अर्थात इन्होंने कंचन और कामिनी का क्षण भर में त्याग कर दिया अपने पिता की सेवा के लिए। और वास्तविक रूप में यदि देखा जाए तो बेटा राजनीति के अंतर्गत निष्पक्ष रूप में निर्णय वही ले सकता है जो कंचन और कामनी से दूर रहता हो। यह बात पश्चिम के अंतर्गत प्लेटो ने अपनी रचना रिपब्लिक में भी लिखी है। रिपब्लिक में स्पष्ट रूप में प्लेटो ने कहा है कि जो दार्शनिक शासक वर्ग होगा, जो सैनिक वर्ग होगा, इन दोनों को कंचन और कामनी से दूर रहना होगा। मतलब इनके ऊपर प्लेटो ने साम्यवाद का सिद्धांत लागू किया है। केवल उत्पादक वर्ग है जो विवाह भी कर सकता है और संपत्ति भी रख सकता है, जबकि सैनिक वर्ग और दार्शनिक शासक वर्ग से इन्होंने संपत्ति और परिवार का त्याग कराया। मतलब प्लेटो ने भी बात कही है कि कंचन और कामिनी से इनको दूर रहना है। किसको? यस, दार्शनिक शासक वर्ग को और सैनिक वर्ग को। तो बेटा गौर कीजिएगा यहाँ। अब मैंने यहाँ भाई पूर्वी राजनीतिक विचारों का तो हम अध्ययन कर ही रहे हैं, लेकिन पश्चिम का भी उदाहरण दिया जाए, पश्चिम में प्लेटो ने भी ये बात कही है। तो मेरा कहने का मूल भावार्थ ये है कि जब हम महाभारत में राजनीतिक विचारों की छटनी करते हैं तो बेटा महाभारत में वास्तविक रूप में शासन व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था है, राज्य, राजा, दंडनीति, मंत्री परिषद है, और मैं कहूँगा कि इसके अंतर्गत राज्य के जो अंग हैं, जैसा कि मनु कौटिल्य शुक्र ने सप्तांग राज्य का उदाहरण दिए कि भी राज्य के सात अंग होते हैं, महाभारत में भी राज्य के सात ही अंग माने गए हैं। मैं आपसे कहना चाहूँगा कि प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन के अंतर्गत जो मूलभूत बातें हैं, उन मूलभूत बातों का सभी विद्वानों ने, सभी विद्वानों ने, सभी विचारकों ने समर्थन किया है। महाभारत के अंतर्गत भी भीष्म ने उन सब बातों का समर्थन किया है। यस, अब हम एक एक बात को लेते हैं। चलिए बेटा, महाभारत में राजनीतिक विचार। अब मैंने यहाँ पर इस रूप में ये लेक्चर तैयार किया है कि कंपटीशन में किसी भी रूप में आपसे प्रश्न पूछा जाता है तो आपका आंसर गलत नहीं हो सकता। इसी के साथ में जो स्नातकोत्तर स्तर के विद्यार्थी हैं, जो एमए कर रहे हैं, उनसे जो है एग्जाम में किसी न किसी रूप में प्रश्न पूछा ही जाता है बीस नंबर का, तो उनके हिसाब से मैंने ये टॉपिक तैयार किया है, ये नोट्स तैयार किए हैं, जिससे कि आप अच्छे से इनके आधार पर अपने नोट्स बना सकते हैं। चलिए बेटा, अब हम शुरू करते हैं। बेटा ध्यान दें यहाँ, यस देखिएगा, यहाँ सबसे मैंने पहले नोट किया है रामायण और महाभारत दो प्रमुख महाकाव्य हैं। दो प्रमुख महाकाव्य कौन है? महाकाव्य कौन है? रामायण और महाभारत। देखो, प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन के अंतर्गत महाभारतकालीन राजनीति भी आती है और रामायणकालीन राजनीति भी आती है। बेटा जब हम रामायणकालीन राजनीति का अध्ययन करेंगे ना, तो रामायण के अंतर्गत भी वास्तविक रूप में राज्य व्यवस्था है, इसी के साथ में दंड, मंत्री परिषद, राज्य के जो अंग हैं, हैं अंतर्राज्य संबंध, इन सब की चर्चा की गई है। और मैं तो ये कहूँगा कि रामायण से श्रेष्ठ कोई ग्रंथ हो ही नहीं सकता। रामायण तो एक आदर्शात्मक ग्रंथ है। रामायण में जिस आदर्श राजा की चर्चा की गई है, जैसे भगवान श्री राम जी, जिस आदर्श राजा की चर्चा की गई है, जिस आदर्श परिवार की चर्चा की गई है, जिस आदर्श पत्नी की चर्चा की गई, जिस आदर्श पति की चर्चा की गई, जिन आदर्श भाइयों की चर्चा की गई, ऐसा आदर्श दुनिया में हमें कहाँ मिल सकता है। प्लेटो की रिपब्लिक से भी श्रेष्ठ आदर्श है रामायण का आदर्श। यस, क्या कहा मैंने? प्लेटो की रिपब्लिक, रिपब्लिक का हिंदी अर्थ होता है आदर्श नगर राज्य व्यवस्था। प्लेटो ने जो अपनी रिपब्लिक लिखी उसका हिंदी अर्थ क्या है? आदर्श नगर राज्य व्यवस्था। तो उन्होंने रिपब्लिक में आदर्श राज्य की बात की, तो बेटा रामायण में जिस आदर्श राज्य का उल्लेख किया गया है, ऐसा आदर्श राज्य तो प्लेटो की रिपब्लिक में भी नहीं है। जरा गौर कीजिएगा आप। अब मैं, मैं जब अलग से इसके ऊपर लेक्चर अपलोड करूंगा तब ये सारी बातें होंगी। आज तो हम केवल महाभारत की बात करेंगे। तो भारतीयों के लिए इन महाकाव्यों का, इन महाकाव्यों का मतलब रामायण महाभारत, महाकाव्यों का सामाजिक, धार्मिक एवं राजनीतिक दृष्टिकोण से ऐतिहासिक महत्व है। मतलब इनका सामाजिक, चूंकि महाभारत में, रामायण में सामाजिक व्यवस्था का, सोशल सिस्टम का उल्लेख है, धार्मिक व्यवस्था का उल्लेख है, आर्थिक व्यवस्था का उल्लेख और राजनीतिक व्यवस्था का भी उल्लेख है। तो इन चारों दृष्टिकोण से यदि देखा जाए तो इनका महत्व है। जैसा कि हमारे जो प्रधानमंत्री, प्रथम प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने अपनी पुस्तक हिंदुस्तान की खोज, इनकी पुस्तक का क्या नाम है? हिंदुस्तान की खोज में स्पष्ट रूप में लिखा है कि महाभारत का समय बताना तो हालांकि कठिन है, इसमें उस प्राचीन काल का हाल है जब आर्य हिंदुस्तान में बस रहे थे और अपनी जड़ जमा रहे थे। महाभारत दुनिया के प्रमुख ग्रंथों में से एक है। यह एक विराट, विस्तृत, व्यापक कृति है, कृति मीन्स रचना है, परंपरा और कथाओं का और हिंदुस्तान की प्राचीन राजनीतिक और सामाजिक संस्थाओं का एक विश्वकोश है, एनसाइक्लोपीडिया। यस, एक विश्वकोश है। कौन? महाभारत। और महाभारत में कृष्ण की कथाएं हैं और भगवत गीता का या भगवत गीता नाम का प्रसिद्ध काव्य भी है। गीता के दर्शन के अतिरिक्त भी यह श्रीमद् भागवत गीता, जिसके अंतर्गत अठारह अध्याय हैं, यह ग्रंथ आमतौर पर राज्यकरण में और जीवन में नैतिक सदाचार के सिद्धांतों पर जोर देता है। राजनीति विज्ञान के अध्येताओं के लिए महाभारत का शांति पर्व विशेषकर शांति पर्व विशेष महत्व रखता है। मतलब political science के जो स्टूडेंट हैं, political science के जो प्रोफेसर हैं, हैं राजवैज्ञानिक हैं, तो उनके लिए जो महाभारत का शांति पर्व है ना, वो विशेष महत्व रखता है। जैसे मनु की मनुस्मृति, मनुस्मृति में बारह अध्याय और मनुस्मृति का जो सातवां अध्याय है ना, सातवां अध्याय, वो राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियों के लिए महत्वपूर्ण है। ऐसे ही महाभारत का जो शांति पर्व है ना, वो विशेष महत्व रखता है। और ये राजनीतिक विचारों का भंडार है। कौन? या शांति पर्व। इसमें राज्य की उत्पत्ति किसमें? महाभारत के शांति पर्व। इसमें राज्य की उत्पत्ति की चर्चा की गई है। राज्य के तत्व, राज्य के तत्वों की बात आती है तो प्राचीन भारत में राज्य के सात तत्व माने जाते थे।
जैसे मनु ने बताया स्वामी अमात्य, यस स्वामी अमात्य, पूर्व राष्ट्र, कोष, कोष, सेना और मित्र सात। तो कौटिल्य ने भी सात बताए, शुक्र ने भी सात बताए। इसी प्रकार से महाभारत में भी राज्य के सात तत्वों की चर्चा की गई है, हालांकि उन्होंने नाम अलग दिए हैं जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे। राज्यिक तत्व, राज्य के उद्देश्य, प्रकृति, राजनय, डिप्लोमेसी, अंतर्राज्य संबंध, है ना। अंतर्राज्य संबंध की बात मनु ने भी की है, कौटिल्य ने भी की है, शुक्र ने भी की है। तो मनु का अंतर्राज्य संबंधी सिद्धांत मैंने अपलोड कर दिया है, है? कौटिल्य का भी और शुक्र का भी अंतर्राज्य संबंधी सिद्धांत अपलोड कर दिया, आप देख सकते हैं। तो यहाँ महाभारत में इसकी चर्चा की गई है और राजनीतिक नैतिकता में सदाचार पर प्रकाश डाला गया है। भगवत गीता महाभारत का सर्वश्रेष्ठ अंश है। कौन? श्रीमद् भगवत गीता, जिसमें अट्ठारह अध्याय हैं। इसके अंतर्गत स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को उपदेश दिया है और जिसके बारे में एक विद्वान है विलियम वॉन हम्बोल्ट ने बड़ा अच्छा लिखा है कि यह सबसे सुंदर, शायद अकेला सच्चा दार्शनिक काव्य है। किसके बारे में कहा है? श्रीमद् भागवत गीता के बारे में। इसमें अट्ठारह अध्याय है। फिर कह रहा हूँ, कृष्ण भगवान स्वयं श्री कृष्ण भगवान अर्जुन को इसके अंतर्गत उपदेश देते हैं। अठारह अध्याय है। प्रथम अध्याय के अंतर्गत वही अर्जुन जो अर्जुन कह रहा है कि मैं अपने चाचा ताऊ, अपने रिश्तेदारों से युद्ध कैसे लड़ूंगा, और अंतिम अठारहवें अध्याय में वही अर्जुन तैयार हो जाता है, ठीक है केशव आप जैसा कह रहे हैं हमें मंजूर, जरा देखिएगा श्रीमद् भागवत गीता के अंतर्गत ये कितना मोटिवेशनल ग्रंथ है। मैं तो ये कहता हूँ कि आज लोग बाग दुनिया भर के पैसे खर्च करते हैं कि भाई हम अच्छी से अच्छी किताबें पढ़ते हैं। मैं ये कहूँगा कि वास्तविक रूप में किसी को प्रोत्साहित करना हो, जगाना हो, तो श्रीमद् भागवत गीता से श्रेष्ठ ग्रंथ और हो ही नहीं सकता है। तो बड़ा अच्छा लिखा है इन्होंने, सबसे सुंदर शायद अकेला सच्चा दार्शनिक काव्य है। किसके बारे में कहा है? श्रीमद् भागवत गीता के बारे में। महाभारत कथा लेते हैं अब। महाभारत की कथा क्या है इसके बारे में मैंने शॉर्ट में ये सारी बातें नोट कर दी हैं बिंदुओं के माध्यम सात बिंदु बनाए यहाँ। पहला है महाभारत की कथा महर्षि पाराशर के कीर्तिमान पुत्र वेद व्यास की देन है, ठीक है बेटा। और वेद व्यास जी ने महाभारत की यह कथा सबसे पहले अपने पुत्र सुखदेव को कंठस्थ कराई थी और बाद में अपने दूसरे शिष्यों को जो है मानव जाति में महाभारत की कथा का प्रसार महर्षि वैशंपायन के द्वारा हुआ है। बाकी सारी बातें मैं नोट कर दी हैं। दूसरा बिंदु, इसके बाद में सूत जी ने ऋषियों की सभा में महाभारत की कथा प्रारंभ की और महाराजा शांतनु के बाद उनके पुत्र चित्रांगद हस्तिनापुर की गद्दी पर बैठे, ठीक है। फिर इसके बाद में ये जो है उनके दो पुत्र हुए, धृतराष्ट्र और पांडु। और बड़े बेटे धृतराष्ट्र जन्म से अंधे थे, इसलिए उस समय की नीति के अनुसार पांडु की गद्दी पर बिठाया गया। तीसरा है, पांडु ने कई वर्षों तक राज्य किया। इसके बाद में उनकी दो रानियां हुई, कुंती और माद्री, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं, इसमें समझाने कोई ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। चौथा बिंदु ये है, पांचों पांडव, पांच पांडव थे, बुद्धि से तेज और शरीर से बलशाली थे, तो इसको भी आप अच्छे से नोट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। छठा, ये महाभारत की कथा शॉर्ट में मैंने नोट की है। और उन दिनों राजा लोगों में चौसर खेलने का आम रिवाज था, ठीक है, मैंने संकेत कर दिया है, तो इसको आप देख सकते हैं। सातवां है, पांडु पांचों पांडव बारह वर्ष वनवास और एक वर्ष अज्ञातवास में बिताकर वापस लौटे, पर लालची दुर्योधन ने लिया हुआ राज्य वापस करने से इनकार कर दिया, अतः पांडवों को अपने राज्य के लिए लड़ना पड़ा। ठीक है, तो ये मैंने नोट कर दिया। तपस्या करने के लिए वो हिमाचल हिमालय चले गए और संक्षेप में यही महाभारत की कथा है। ये मैंने जो है शॉर्ट में नोट कर दिया, आप इसको नोट कर सकते हैं। अब हमें तो मूल बात क्या देखनी है, मूल बात ये देखनी है कि महाभारत के अंतर्गत जो राजनीतिक विचार है वो कौन से हैं। तो नोट करेंगे महाभारत में वर्णित प्रमुख राजनीतिक विचार। पूरे महाभारत का जब हम निचोड़ निकालते हैं तो उसके अंतर्गत जो राजनीतिक विचार है उन राजनीतिक विचारों को मैंने बिंदु रूप में लिया है। ठीक है बेटा, तो सबसे पहले तो यहाँ नोट करेंगे प्राचीन भारतीय शासन व्यवस्था और राजनीतिक विचारों के अध्ययन का महाभारत एक महत्वपूर्ण स्रोत है। भाई प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन के अनेकों स्रोत हैं, मैंने पीछे नोट कर दिया है, उसमें से महाभारत भी एक स्रोत है। और महाभारत की शांति पर्व, शांति पर्व सबसे महत्वपूर्ण है। उसमें दंडनीति अर्थात राजशास्त्र, राजधर्म अर्थात राजाओं के कर्तव्य, शासन पद्धति, मंत्री परिषद और कर व्यवस्था के बारे में महत्वपूर्ण विचार मिलते हैं, जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे। और महाभारत के शांति पर्व में राजा के कर्तव्यों और शासन व्यवस्था के विभिन्न अंगों का वर्णन किया गया है। ठीक है बेटा, तो इसको आप नोट कर लेंगे। और इसी के साथ में यहाँ ध्यान देंगे, शांति पर्व के अतिरिक्त सभा पर्व के पांचवें अध्याय में आदर्श राज व्यवस्था के जो है रूप का भी वर्णन किया गया है। और आदि पर्व का एक सौ बयालीसवां अध्याय राज्य के कार्यों के संपादन के लिए कूटनीति का भी समर्थन करता है। जैसा डॉक्टर बेनी प्रसाद के अनुसार महाभारत तो एक प्रकार का ज्ञान कोश है, जिसमें धर्म, नैतिकता, राजनीति आदि पर विभिन्न और विरोधी विचारों का मिश्रण मिलता है। अब हम इसको जो है पॉइंट्स रूप में लेंगे। शांति पर्व में जो वर्णित विचार है उनको केवल यहाँ ले रहे हैं हम। शांति पर्व में वर्णित प्रमुख राजनीतिक विचार, जिसको कि हमने बिंदु रूप में तैयार किया है। यस, शांति पर्व प्रमुख राजनीतिक विचार, ये बिंदु बना दिए मैंने। पहला लेंगे आप राज्य की उत्पत्ति। तो राज्य की उत्पत्ति के बारे में यहाँ एक प्रकार से दैवीय सिद्धांत का उल्लेख किया गया है। जैसे कि राज्य की उत्पत्ति के संबंध में यहाँ किसी सिद्धांत विशेष का प्रतिपादन नहीं किया गया है। शांति पर्व में एक स्थान पर कहा गया है कि मानव समाज की सृष्टि के बाद बहुत दिनों तक सुख और शांति का काल रहा। मतलब प्रारंभ में तो मनुष्य सुख शांति से रहता है, लेकिन लोग स्वभावतः धर्म का पालन करते थे और राज्य एवं कानून के बिना भी शांतिपूर्वक जीवन जीते थे। धीरे धीरे लोगों का अधपतन हो प्रारंभ हुआ और सदाचार से भ्रष्ट होकर के स्वार्थ, लोभ और वासना के वश में हो गए और लोगों में व्यसनों में आसक्ति बढ़ने से वेद आदि नष्ट भ्रष्ट हो गए और धर्म कर्म भी लुप्त होने लगे। इससे भयभीत होकर के जो है देवता लोग जगत पिता ब्रह्मा के पास गए और अपनी व्यथा सुनाई। ये सुनकर ब्रह्मा ने एक शास्त्र की रचना कर उसमें धर्म, अर्थ और काम का विस्तार पूर्वक वर्णन किया। धर्म, अर्थ, काम, यस, चार पुरुषार्थ होते हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, उसका विस्तार से वर्णन किया। तो इससे स्पष्ट हो जाता है कि दैवी सिद्धांत की बात की जा रही है, है ना। इसके बाद में सारी बातें आप नोट कर सकते हैं। ये ये बहुत महत्वपूर्ण बातें मैंने नोट की हैं कि पृथ्वी ने धर्मपूर्वक मंदिनी मतलब पृथ्वी की जो है विरचित किया था और इसी कारण यह धरा पृथ्वी नाम से विख्यात हुई। शांति पर्व के सिक्सटी सेवन अध्याय में राज्य की उत्पत्ति का जो वर्णन किया गया उससे पता चलता है कि प्रारंभ में लोगों में एक अनुबंध या सहमति, अनुबंध अनुबंध या सहमति हुई जिसका पालन नहीं हो पाया। परिणामस्वरूप चिरकाल तक अराजक दशा फैली, जैसा कि बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाती है, जिसको मत्स्य न्याय बोलते हैं। और जब सब लोगों को नष्ट होने का भय लगा तो परस्पर मिलकर के जो है शपथपूर्वक यह नियम स्थापित हुआ कि हम लोगों के बीच में जो निष्ठुर वचन कहने वाले, कठोर दंडयुक्त और पराया धन हरने वाले लोग हैं, वह हम लोगों से त्याज्य समझा जाएगा। इसका मतलब यह है कि इसमें अनुबंध की बात भी की गई, अनुबंध अर्थात सामाजिक समझौता सिद्धांत की बात भी की गई। दूसरा है राज्य का अंग या तत्व। तो बेटा जैसा कि प्राचीन भारत के अंतर्गत सप्तांग राज्य की अवधारणा प्रचलित थी तो सभी विद्वानों उसका समर्थन किया। तो महाभारत के अंतर्गत भी सप्तांग राज्य की अवधारणा का समर्थन किया गया है। मतलब मनु, कौटिल्य, शुक्र की तरह महाभारत के अंतर्गत भी राज्य निर्माण के सात तत्वों की चर्चा की गई है, नाम भले ही अलग हो। जैसे हमने स्पष्ट कर दिया है महाभारत में राज्य को सप्तांग कहा गया है, सप्तांग राज्य ना। प्राचीन भारत में मनु, कौटिल्य, शुक्र ने इसको स्वीकार किया है। और शांति पर्व के अध्याय 69 में कथन है कि राजा को उचित है कि वह, अब ये राज्य के सात जो तत्व उनके नाम है, आत्मा, सेवक, कोष, दंड, मित्र, जनपद और पुर, इस सप्तांग राज्य का सब भांति यत्नपूर्वक प्रतिपालन करे। तो राज्य के जो सात अंग हैं उनके नाम यहाँ बता दिए। तो मनु, कौटिल्य, शुक्र की तरह सप्तांग राज्य का अवधारणा समर्थन किया है, लेकिन राज्य के जो अंग हैं उनके नाम में डिफरेंस है, तो नोट कर लेंगे। राज्य का उद्देश्य अथवा प्रकृति। तीसरा, अब राज्य के उद्देश्य के बारे में महाभारत में कहा गया है कि प्रजा की सुरक्षा और सुख तथा सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखना राजा अथवा राज्य का कर्तव्य होगा। और महाभारत में मनुष्य को उद्देश्य चार पुरुषार्थ, धर्म, अर्थ और काम बताया गया है। और राज्य का उद्देश्य मनुष्यों को इनकी प्राप्ति में सहायता देना है। ठीक है, धर्म, अर्थ और काम, चार पुरुषार्थ कौन से होते हैं? धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। चौथा है राजा का पद। अब राजपद के बारे में भी महाभारत में व्यापक रूप में वर्णन किया गया है, इसमें भी मैंने बिंदु बना दिए हैं। महाभारत में राजा शब्द की उत्पत्ति राज्य की उत्पत्ति से हुई है, जरा गौर कीजिएगा यहाँ। और महाभारत के अनुसार प्रथम राजा की सृष्टि दैवीय भी है, दैवीय थी। और भीष्म के अनुसार राजा देव है क्योंकि वह धर्मपरायण है, परंतु ईश्वर का प्रतिनिधि नहीं है, उसका देवत्व उसके दिव्य चरित्र पर आधारित है। राज्य में राजा प्रशासन का अध्यक्ष होता है। अब इसमें आप नोट करते जाएंगे। तीसरा बिंदु बनाया है इसमें, महाभारत में से पता चलता है कि राजगद्दी का उत्तराधिकारी पैतृक होता था। यस, महाभारत में राजा का प्रमुख कर्तव्य प्रजाहित बताया गया है। चौथा, पांचवा है धर्मराज युधिष्ठिर के पुण्य कर्मों के प्रभाव से पशुपालन, खेती और जो है वाणिज्य की पूरी उन्नति हुई। तो इससे स्पष्ट हो जाता है कि राजा अगर धर्म पर आधारित है तो उस राज्य की प्रजा का विकास होता है। ठीक है, ये सारा नोट कर लेंगे आप। इसके बाद पांचवा बिंदु, शासन। शासन के द्वारा ही राज्य में शांति और व्यवस्था रहती है। महाभारत में जो है शासन और राजा शब्दों का प्रयोग एक दूसरे के लिए हुआ है, पर्यायवाची रूप में हुआ है। और राज्य अथवा शासन का प्रमुख कार्य समस्त प्रजा की रक्षा करना। देखो प्राचीन भारत में राजा का जो उद्देश्य होता था ना, वो प्रजा रक्षण और प्रजारंजन होता था। प्रजा रक्षण, प्रजारंजन, प्रजा रक्षण मीन्स यस जनता के जीवन संपत्ति रक्षा करना, प्रजारंजन मीन्स जन कल्याणकारी, लोक कल्याणकारी कार्यों को करना। तो इसके अंतर्गत भी इसका उल्लेख किया गया है किसमें, महाभारत में। पांच छठी बात लेंगे हम, ये सारा नोट कर लेंगे आप।
छठी बात, छठा बिंदु लेंगे, न्याय व्यवस्था एवं दंड व्यवस्था। न्याय व्यवस्था एवं दंड व्यवस्था। भीष्म के मतानुसार विधि के शासन में रहने से मनुष्य सुखी रहते हैं। इसे स्पष्ट है कि उनकी आस्था विधि की प्रधानता में थी, मतलब कानून के शासन में उनकी विश्वास था। और उन्होंने विधि के चार स्रोत बताए हैं। विधि के चार स्रोत बताए उन्होंने। प्रथम देवसम्मत स्रोत, अर्थात मनुष्यों के कल्याण हेतु स्वयं ब्रह्मा द्वारा निर्मित विधियाँ। दूसरा है आर स्रोत, अर्थात ऐसे नियम जिन्हें मानव जीवन को देश, काल और परिस्थिति के अनुसार अनुशासित और नियंत्रित करने के लिए ऋषि मुनियों ने बनाया है। और तीसरा है लोकसम्मत स्रोत, अर्थात ऐसी विधियाँ जिनका निर्माण जनता की सम्मति से हुआ है। और चौथा है संस्था सम्मत स्रोत, अर्थात प्राचीन काल की संस्थाओं द्वारा निर्मित नियम, यथा कुल धर्म, जाति धर्म, देश धर्म आदि। प्राचीन काल में दंड व्यवस्था को राजा का ही कार्य समझा गया, अतः स्पष्ट कहा गया कि प्रजा को या प्रजा को पालन करने के लिए निमित्त राजदंड धारण करना ही क्षत्रिय धर्म है। ठीक है बेटा। और अंतिम इसके बाद में लेते हैं हम अंतर्राज्य संबंध, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। महाभारत में राजाओं में सम्राट बनने की भावना बड़ी प्रबल होती थी और इसकी पूर्ति के लिए सर्वमेघ, अश्वमेघ, राजसूय आदि यज्ञ होते थे। इन यज्ञों के ऊपर मैं अलग से एक लेक्चर अपलोड करूंगा, महत्वपूर्ण यज्ञ नाम से। और वे अनेक प्रकार के यज्ञ करते थे। और यथा वाजपेयी, पुंडरीक, सभा पर्व के 25 से लेकर के 32 तक के अध्याय में युधिष्ठिर के चारों भाइयों द्वारा विभिन्न दशाओं में दिग्विजय का वृत्तांत मिलता है। राजसूय यज्ञ से पूर्व अर्जुन, भीम, नकुल, सहदेव चारों भाई दिग्विजय के लिए निकले थे। ठीक है, तो ये आप इसको नोट कर लेंगे। महाभारत में लिखा है कि राजा शत्रुओं को पराजित करके सदा सुख की नींद न सोए, दुष्ट आत्मा शत्रु लोग सदा ही जागते रहते हैं। और इसके बाद में ये सारी बातें मैं नोट कर दी हैं, ये इसको नोट कर लेंगे आप। सबसे महत्वपूर्ण बातें महाभारत के छह प्रकार के दुर्गों का वर्णन है। ये छह दुर्गों का वर्णन किया गया महाभारत में। मरुभूमि युक्त दुर्ग, महीदुर्ग, गिरिदुर्ग, मनुष्य दुर्ग, मृतिका दुर्ग, वन दुर्ग। महाभारत में शासन के लिए दूतों और गुप्तचरों की आवश्यकता पर भी बल दिया गया है। ठीक है, इसका मतलब ये है कि एक राज्य के द्वारा, एक राजा के द्वारा दूसरे राज्य के साथ, दूसरे राजाओं के साथ किस प्रकार के संबंध स्थापित करने हैं, अपने संबंधों को स्थापित करते समय किन किन सिद्धांतों और नियमों का पालन करना चाहिए। मनु, कौटिल्य, शुक्र के तरह ही महाभारत में इसका उल्लेख किया गया। मनु ने अपनी मनुस्मृति में इसका उल्लेख किया है, कौटिल्य ने अपनी रचना अर्थशास्त्र में इसका उल्लेख किया है, शुक्र ने अपनी रचना शुक्र नीति सार में इसका उल्लेख किया है। यस। आठवां है नैतिकता। महाभारत में एक स्थान पर भीष्म कहता है कि आपातकाल में अधर्म भी धर्म के लक्षण पाता है और शास्त्र की मर्यादा अनुसार आपातकाल में प्रजा पीड़न आदि भी धर्म में गिना जाता है, ऐसा न करने से अधर्म होता है। ठीक है, तो आपातकालीन नैतिकता के अपने सिद्धांत होते हैं। अच्छा, वैदेशिक नीति के क्षेत्र में महाभारत में अनेक बातें कूटनीति पर आधारित है। वनों पर में कहा गया है कि राजा राज जीतने के लिए जो कुछ पाप करता है उसके बाद यज्ञ और उपहार द्वारा उस पाप को धोया जाता है। ठीक है, राजा को सदा याद रखना चाहिए कि पराजित शत्रु सदा सावधान रहते हैं, अतः कभी भी विश्वास नहीं करना चाहिए। गुप्त कूटनीति का पालन करना चाहिए। और महाभारत के शांति पर्व में भारतीय आत्मा की अविरल छवि का अद्भुत दर्शन होता है। मनीषी ने महाभारत के शांति पर्व को, महाभारत के शांति पर्व को इतिहास या हिस्ट्री, इतिहास, धर्म, राजनीति, कूटनीति, दर्शन, चिंतन आदि विविध विषयों का अखंड कोश कहा है। अब अंत में जो मैंने बात नोट की ना, इसको आप नोट करें। क्या मनीषियों ने, चिंतकों ने, विद्वानों ने महाभारत के शांति पर्व को, देखो महाभारत का शांति पर्व ना राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत महत्वपूर्ण है। आप स्वयं इसको, मैं कहूँगा कि महाभारत के अंतर्गत पढ़िएगा। इतिहास, धर्म, राजनीति, कूटनीति, डिप्लोमेसी, कूटनीति, दर्शन, चिंतन आदि विविध विषयों का ये अखंड कोश है। इसके बाद में जो है यहाँ लास्ट में जो मैंने बातें नोट की हैं इसको आप अच्छे से नोट कर लेंगे। ठीक है, तो ये महाभारत के अंतर्गत जो राजनीतिक विचार हैं उन राजनीतिक विचारों को हमने आठ बिंदुओं के माध्यम से स्पष्ट किया है। अब इन आठ बिंदुओं के माध्यम से आप ये अच्छे से स्पष्ट कर सकते हैं, क्या स्पष्ट कर सकते हैं कि भाई महाभारत में जो राजनीतिक विचार हैं, महाभारत में जो राजनीतिक विचार हैं वो राजनीतिक विचार आखिर कौन-कौन से हैं। उन जो है राजनीतिक विचारों के आधार पर आप स्पष्ट रूप में इन बातों को मतलब अच्छे से क्लियर कर सकते हैं कि वास्तव में जो है जो महाकाव्य हैं उन महाकाव्यों में राजनीतिक विचार मौजूद है या नहीं। तो महाकाव्यों के अंतर्गत राजनीतिक विचार स्पष्ट रूप से पाए जाते हैं। तो आप इन बिंदुओं के आधार पर अच्छे से इसको स्पष्ट कर सकते हैं। ठीक है बेटा, तो मुझे पूरा विश्वास है आप इसको बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। ठीक है, तो यहाँ आप अंत में जो मैंने नोट किया है ना कि ये जो <clears throat> नैतिकता वाला बिंदु है, नैतिकता वाला बिंदु है ना, नैतिकता वाला, नैतिकता, तो इसके ऊपर भी ज़रा गौर करेंगे आप। क्या गौर करना है, मैं यहाँ एक बहुत महत्वपूर्ण बात बता रहा हूँ। क्या बेटा, देखो वास्तव में अगर देखा जाए, अंत में जो मैं निचोड़ दे रहा हूँ, निष्कर्ष दे रहा हूँ ना, इसको आप नोट करना है। देखो बेटा, प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन की ही बात नहीं लेंगे हम, तो ये कहेंगे कि भारत में चाहे प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन हो, मुख्यतः इसके दो भाग हैं, प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन, आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन, क्योंकि मध्यकाल में तो चिंतन हुआ ही नहीं था। डेफिनेटली हम कह सकते हैं अंधकार का युग था, मध्य युग अंधकार का युग था, क्योंकि उसमें इतनी चेतनता नहीं थी, इतना चिंतन मनन नहीं हो रहा था, लोगों को धर्म के आवरण से ढक दिया गया था। मतलब जब लोग विश्वास, श्रद्धा के सहारे जीवन जीना शुरू कर देते हैं, तो वहाँ से राजनीति लुप्त हो जाती है। मध्यकाल में ऐसा ही हुआ था। लेकिन मैं यहाँ एक निष्कर्ष दे रहा हूँ कि मनु से लेकर के और आज तक भारतीय राजनीतिक चिंतन की जो परंपरा रही है, उस चिंतन परंपरा का निष्कर्ष एक ही निकलता है, क्या? कि जब तक मनुष्य जब तक मनुष्य एक नैतिक प्राणी नहीं बन जाएगा, नैतिक प्राणी नहीं बन जाएगा, तब तक राजनीति में सुधार नहीं हो सकता। राजनीति का सुधार करने की पहली शर्त है व्यक्ति को नैतिक बनना है। आज आप देख सकते हैं, हमारे भारत की बात की जाए तो महाकाव्य हैं, महाभारत का महत्वपूर्ण जो अंश है श्रीमद् भागवत गीता, इनको लोग भूल रहे हैं। जबकि हम ये कहेंगे कि अगर हमारे देश का विकास अच्छे से करना है तो सबसे पहले मनुष्य को नैतिक बनना पड़ेगा और इसके लिए हमें हमारे बच्चों के ऊपर ध्यान देना है, हमारे बच्चों को इस रूप में शिक्षित करना है, इतने संस्कारवान बनाना है कि उनमें हिंसा की प्रवृत्ति ना पनपे। बच्चों के अंतर्गत आज इतना व्यभिचार पनप रहा है कि वो शारीरिक रूप से भी दुर्बल हो रहे हैं, ब्रह्मचर्य धर्म का पालन नहीं किया जा रहा है। अब शारीरिक रूप में मैं ये कहूँगा कि 20 वर्ष की अवस्था से पहले ही ये शारीरिक बल से, शक्ति से कमज़ोर हो जाते तो मानसिक शक्ति कहाँ मिलेगी उनमें, कहाँ देश की रक्षा कर पाएंगे फिर। इसलिए हमें विशेष कर ध्यान ये देना है हमारे बच्चों के ऊपर कि उनकी शारीरिक शक्ति क्षीण नहीं होनी चाहिए। ये तभी संभव होगा जबकि उनमें अश्लीलता की बातें, व्यभिचार की बातें जन्म नहीं लें। आज बच्चे इतने धीरे धीरे अनैतिक संस्कारहीन होते जा रहे हैं कि हम देखते हैं पंद्रह पंद्रह, सोलह सोलह, सत्रह सत्रह वर्ष के जो बच्चे होते हैं उनकी शारीरिक बल क्षीण होता चला जाता है। क्यों? क्योंकि उनको वो संस्कार नहीं दिए जा रहे हैं। इसलिए सबसे पहली बात यह कि शारीरिक रूप में बच्चे शक्तिशाली हों, तभी वो मानसिक रूप में शक्तिशाली होंगे। महाभारत के इन विचारों से हमें ये सारी बातें सीखनी है। मुझे पूरा विश्वास है आप महाभारत के अंतर्गत जो राजनीतिक विचार हैं उन राजनीतिक विचारों को आप अच्छे से समझ सकते हैं। मैंने यहाँ विशेष प्रयास किया है कि मैं मेरे विद्यार्थियों को बिंदुओं के माध्यम से सारी बातें समझाऊं, तो मैंने सारे मतलब आठ बिंदुओं के माध्यम से मैंने सारी बात इसके अंतर्गत ले ली है। आपको व्यापक रूप में जाने की कतई आवश्यकता नहीं। महाभारत का पूरा निचोड़ आपके सामने रख दिया है। मुझे विश्वास है आप महाभारत में जो महत्वपूर्ण राजनीतिक विचार हैं उनको अच्छे से समझ गए होंगे। यस बेटा, okay, thank you very much, thank you very much.